Hello everyone, welcome to my YouTube channel momentum physics. Momentum physics के यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोग का स्वागत है। तो हम लोग आज एक वीडियो लेकर आए, एक प्रॉब्लम हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं टेलीग्राम में आ, हमारे ग्रुप में जहां पर बच्चे डिस्कशन करते हैं, तो आप momentum physics ग्रुप सर्च कर लीजिएगा टेलीग्राम में, आप यहां पर जुड़ सकते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, आज के हम लोग इस प्रॉब्लम को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हमारा जो आज का प्रॉब्लम है कि एक सर्कुलर लूप दिया हुआ है जिसकी रेडियस हमारी आर है, जिसकी लाइन चार्ज डेंसिटी हमारी लैम्डा दी हुई है। Electric field हम लोगों को जो है कैलकुलेट करना है directly above the centre of the loop, यानी कि लूप के सेंटर से उसके ऊपर हम लोगों को कैलकुलेट करना है, ठीक है। और मतलब Electric Field नहीं कैलकुलेट करना है, कहने का उसका मतलब ये है कि मैक्सिमम कहाँ पर होगी, जेड की वैल्यू क्या हो, ठीक है। तो इसको हम लोग समझते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग एक लूप बनाने वाले हैं। एक हम लोगों ने सर्कुलर लूप बनाया, ये हमारी एक जेड एक्सिस हम लोगों ने ऐसे मान ली है, ये हम लोगों ने जेड एक्सिस मान ली है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी Electric Field हमारी कुछ होगी। तो किसी पॉइंट पर मान लीजिए ये रेडियस हमारी आर है, तो ये जो ये वाली डिस्टेंस को हम लोगों ने अगर जेड कहा, तो जेड की क्या वैल्यू हो कि हमारी Electric Field क्या हो, मैक्सिमम हो। तो देखिए Electric Field सबसे पहले अगर हम लोग निकालें, अगर यहाँ से इस दूरी को हम लोगों ने मान लिया है, आ, अगर हम लोगों ने इस दूरी को जेड मान लिया, वैसे तो बुक में अगर आप फॉर्मूले के पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो हम लोग इसको डी लेते हैं, ठीक है। तो Electric Field हमारी हो जाती है one upon four pi epsilon naught Q D upon R square plus D square की पावर थ्री बाई टू, ये होता है। तो हम लोग यहाँ पर जेड लेके चल रहे हैं तो हम लोग की Electric Field हो जाएगी E is equals to one upon four pi epsilon naught Q, और डी को हम लोग लिख देंगे जेड, और नीचे हो जाएगा हमारा R square plus Z square और थ्री बाई टू। अब चार्ज तो इसका हम लोगों को उसने क्यू दिया नहीं है, उसने इसकी लीनियर चार्ज डेंसिटी दी है लैम्डा, और इसके पूरी लेंथ कितनी होगी, सरकमफेरेंस हमारा कितना हो जाएगा टू पाई आर. तो चार्ज हमारा हो जाएगा क्यू बराबर lambda into two pi R, this will be the charge, ठीक है। तो हम लोग इसको देखते हैं तो Electric Field हमारी निकल कर आ जाएगी one upon four pi epsilon naught, और यहाँ पर lambda into two pi R, और यहाँ पर हमारा जेड आ गया, ठीक है। तो अब यहाँ पर R square plus Z square three by two, ये हमारा निकल कर आ गया। तो Electric Field फाइनली हम लोग निकाल लिया। अब क्वेश्चन कह रहा है हमारा मैक्सिमम, तो ये बात याद रखिएगा, कभी भी किसी चीज का अगर मैक्सिमम वो पूछने को निकाले तो उसका डेरिवेटिव जो है हमें जीरो रख के निकालना रहता है, ठीक है। तो किसी भी चीज का मैक्सिमम मिनिमम निकालना रहता है, क्या करना पड़ता है, हम लोग का फर्स्ट डेरिवेटिव उसका हम लोग जीरो करते हैं। तो हम लोगों ने यहाँ पर इसका one upon four pi D by D Z और one upon four pi epsilon naught lambda into two pi R Z upon R square plus Z square की पावर थ्री बाई टू, इसको हम लोगों ने डिफ्रेंशिएट करा और इसकी वैल्यू हम लोगों की निकल कर आई है, आ, जीरो निकल कर आई। डिफ्रेंशिएट करने के बाद हमारी क्या निकल कर आएगी, डिफ्रेंशिएट करेंगे। अगर हम लोग देखें बाकी पीछे का कांस्टेंट निकाल लें और उसको उधर जीरो में भेज दें तो हमारा कुल मिला के जो डिफ्रेंशिएट करना है हम लोगों को फंक्शन, वो z upon R square plus Z square three by two, इस तरह से हम लोगों को करना है। तो दो फंक्शन है हमारे डिवीज़न में, उसके हिसाब से डिवीज़न का जो भी आप निकाल के निकालोगे तो वो मैं आपको बता दे रहा हूँ कुछ किस तरह से आ जाएगा। ठीक है, आप लोग इसको यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, सिंपल सा डेरिवेशन है, आप लोग इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग कैलकुलेट कर लीजिएगा। तो हमारा निकल कर क्या आएगा, हमारा निकल कर आएगा R square plus Z square की पावर थ्री बाई टू, और ये हमारा जब इसको थ्री बाई टू को हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे तो थ्री जेड स्क्वायर और जेड, और ये हमारा आ जाएगा under root R square plus Z square, इस तरह से हमारा निकल कर आ जाएगा। ठीक है, तो इसको हम लोग लिखेंगे तो ये हमारा हो जाएगा R square plus Z square is equal to three Z square, इसको उधर भेज देंगे तो आर स्क्वायर हमारा आ जाएगा टू जेड स्क्वायर, और यहाँ से हम लोग जेड की वैल्यू निकालेंगे, जेड स्क्वायर की आ जाएगी आर स्क्वायर बाई टू, तो जेड की हमारी वैल्यू निकल कर आ जाएगी आर बाई रूट टू। ठीक है, तो अभी हम आई होप कि यहाँ तक समझ में आ गया। तो ये जो ये वाली लाइन आई है, इसको जब आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो ऑटोमेटिकली आपकी ये वाली लाइन आ जाएगी। तो ये आप लोग कर लेंगे। ठीक है, थोड़ा सा ये सब चीज़ों की भी प्रैक्टिस कर लीजिए। तो इसका हमारा आंसर क्या हो जाएगा, इसका हमारा आंसर हो जाएगा बी वाला। मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। ये क्वेश्चन हमारा जेस्ट का था, तो इसी तरीके की बहुत सारी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और प्रॉब्लम्स हम लोग डिस्कस करेंगे। आ, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। iit jam के जो बच्चे हैं या जेस्ट TIFR के लिए जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर आ, जो है आ, गेट और नेट के लिए जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं, तो उनके लिए ये चैनल बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। यहाँ पर बहुत सारे काम की वीडियोस आप लोगों के लिए आती रहती हैं, बहुत सारा कंटेंट का हम लोग वीडियोस बनाते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और ये momentum physics ग्रुप सर्च कर लें या फिर iit jam physics लिखें टेलीग्राम में, या तो iit jam physics अगर iit jam की प्रिपरेशन कर रहे हैं बिना स्पेस दिए, ठीक है, iit jam physics, और नेट गेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो नेट gate physics. तो ये सब हमारे टेलीग्राम ग्रुप्स और चैनल हैं, तो वहाँ पर आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो तब तक के लिए चलते हैं हम लोग। तो bye everyone, take care, thank you, जय physics.